Hello everyone, welcome back to my YouTube channel smilewith pallavi. कैसे हो आप सब? तो गाइज आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक अनदर RequestedVideo। और गाइज मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आप मुझे कुछ सजेस्ट करते हो, टॉपिक रिक्वेस्ट करते हो कि ये चीज़ इस टॉपिक से रिलेटेड आप वीडियोस बनाइए, मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो जो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ वो है भूमि पवार ने रिक्वेस्ट किया था मैं अपनी morning, evening and night skin care routine share करूँ। तो गाइस इस तरीके से अगर आपको भी कोई चैलेंजेस या फिर Skincare, हेयर केयर से, मेकअप से रिलेटेड कोई वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, तो मैं आपके लिए वीडियोस लेकर आऊंगी जो मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो गाइस ये वीडियो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ क्योंकि आप अक्सर पूछते रहते हो, इवन मेरे लास्ट वीडियो में आपने पूछा कि मेरी स्किन इतनी फ्लॉलेस कैसे है, मैं अक्सर क्या करती हूँ जो कि कोई स्पॉट नहीं, कोई पिंपल नहीं, कोई you know dark circle नहीं, कुछ नहीं। तो मैं आपके साथ एक बहुत ही easy and simple skin care routine share करने वाली हूँ गाइस, जिसको अगर आप फॉलो करेंगे डेली तो आपकी स्किन बहुत ही अच्छी हो जाएगी, बहुत ही ज्यादा फ्लॉलेस हो जाएगी। तो गाइस वीडियो बहुत ही हेल्पफुल है और थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो एक लाइक तो बनता है, शेयर भी कर दीजिएगा अगर आपको आपके किसी फ्रेंड को जरूरत है तो। और ये गर्ल्स एंड बॉयज दोनों के लिए है, ऐसा कुछ नहीं सिर्फ गर्ल्स के लिए है, गर्ल्स इसको यूज कर सकते हैं, बॉयज के लिए भी है, तो दोनों लोग इसको यूज कर सकते हैं और अपने स्किन को बना सकते हैं फ्लॉलेस। तो चलिए गाइस वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि कौन सी चीज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो लेट्स
तो गाइस मैं यहाँ पे स्टार्ट करूँगी MorningSkincare Routine से। तो इसका, इससे आपको एक अच्छा आइडिया लग जाएगा कि मॉर्निंग से ही कैसे अपनी स्किन की केयर करना चाहिए। तो मैं यहाँ पे भी सो रही हूँ अपनी स्लीपिंग मास्क लगा के, और इसके बाद उठने के बाद जो है मैं क्या-क्या अप्लाई करती हूँ। तो गाइस हमेशा आप ध्यान रखिए अपने हेयर अगर आपके लॉन्ग है तो थोड़ा सा उसको you know side में करके सोइए, इससे आपके हेयर जो है बहुत ही रफ नहीं होंगे। जैसा कि मैंने जो है हेयर को अपने साइड में करके सोया है। तो मैंने अभी अपना स्लीपिंग मास्क निकाला है और जो है <laughs> थोड़ी सी अंगड़ाई ले रही हूँ क्योंकि मॉर्निंग टाइम पे होता है गाइस, थोड़ा उठने का मन नहीं करता है, बट क्या करें। तो सुबह सुबह सबसे पहले मैं जो है कर रही हूँ आप यहाँ पे फेस वॉश, और यहाँ पे मैं यूज़ करूँगी पेयर्स का फेस वॉश। तो गाइस पेयर्स के फेस वॉश पे मैंने एक रिव्यू भी दिया हुआ है, अगर आपने नहीं देखा है तो मैं दे दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक, आप ज़रूर से देख लेना। तो जिनको पिंपल होता है और जिनको you know skin में थोड़ा डलनेस होती है वो पेयर्स का फेस वॉश यूज़ करेगा, इस बहुत ही अच्छा रहता है, बहुत ही माइल्ड होता है ये, बिल्कुल भी हार्श नहीं होता है। और जिनकी बहुत ही ड्राई स्किन है ना, उनको पेयर्स का फेस वॉश यूज़ करने के बाद थोड़ा सा कुछ you know day cream apply कर लेनी चाहिए। तो ये 60 ग्राम का है, बट बहुत दिन तक चलता है गाइस, बहुत दिन तक चलता है।
और ये हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड का है। तो गाइस आपको पता ही होगा कि हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड के जो प्रोडक्ट्स होते हैं काफ़ी अच्छे होते हैं। तो चलिए मैं इसको यूज़ कर लेती हूँ और बताती हूँ कितनी क्वांटिटी में इसको लेना चाहिए। आप देख सकते हैं प्योर ग्लिसरीन है यहाँ पे लिखा हुआ है। तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ अपने पाम पे फेस वॉश, तो बहुत ही थोड़े सी क्वांटिटी में लेना है। और आप देख सकते हैं गाइस, इसके बाद इसको अपने पूरे फेस पे रब करना है दो से तीन मिनट। तो इससे क्या होगा कि आपने जो you know रात में सोने टाइम पे क्या होता है कि बहुत सारे हमारे फेस पे कभी-कभी you know डलनेस आ जाती है, बहुत पफीनेस आ जाती है। जब आप कभी सो के उठते हैं तो देखते होंगे कि आपके फेस आंखों के नीचे ना पफीनेस आती है, तो वो नहीं आएगी अगर आप उस अच्छे से फेस वॉश करेंगे तो। इसके बाद मैंने जो है अपने फेस को वॉश कर लिया है नॉर्मल वाटर से अच्छे तरीके से। और आपको हमेशा जो है जब भी अपने पैड ड्राई करना है फेस को, कभी भी रब करके नहीं you know clean करना है, सुखाना नहीं है, हमेशा पैड ड्राई ही करना है। और आप देख सकते हैं गाइस कितना क्लीन हो गया था मेरा फेस। इसके बाद मैं यहाँ पे शेयर करने जा रही हूँ Evening Skincare Routine.
जो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ फेस पैक ना, वो फेस पैक जो है बहुत ही सिंपल है, ओनली एंड ओनली टू इंग्रेडिएंट का है। तो आप उसको अगर डेली लगाएंगे ना तो आपकी स्किन बहुत ही अच्छी हो जाएगी, फ्लॉलेस हो जाएगी। तो चलिए देख लेते हैं ऐसे कौन से you know जो मैंने इंग्रेडिएंट आपको बताए हैं कौन कौन से हैं और इसको किस तरीके से अप्लाई करना है।
तो गाइस इसके लिए हमें चाहिए एक बोल और इसमें मैं, मैं ले रही हूँ बेसन। तो गाइस मैं बहुत ही सिंपल से आपको आज रेमेडी बताऊंगी। एक टेबलस्पून बेसन लेना है और उसके बाद जितने पेस्ट बन जाए, एक थोड़ा रनी पेस्ट बनाना है, उतना आपको मिल्क लेना है। आप चाहें तो रॉ मिल्क ले सकते हैं, आप चाहे तो पका हुआ दूध भी ले सकते हैं, बट अगर आप मिल्क की जगह पे मलाई लेते हैं ना तो गाइस आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। इसी से मेरा फेस बहुत ही फ्लॉलेस लगता है। तो गाइस जो मलाई होती है ना वो थोड़ी स्टिकी होती है, तो इसलिए मैं मलाई हमेशा लेना अवॉइड करती हूँ, हमेशा नहीं ले सकती हूँ। बट हाँ, मैं जो है यहाँ पे मिल्क डेली यूज़ करती हूँ। तो ये जो मैं आपको पेस्ट बता रही हूँ ना फेस पे लगाने वाला, ये मैं डेली अप्लाई करती हूँ अपने फेस के ऊपर। और गाइस इसी से मेरा फेस बहुत ही ग्लो करता है। तो अगर जिनकी शादी होने वाली है या फिर जिनकी you know बहुत डलनेस होती है फेस पे और वो सोच रहे हैं कि ऐसा क्या करें जिससे मेरे फेस पे डलनेस चली जाए, तो गाइस ये दूध और बेसन को ऐड करके आप जो है लगाइए, डेली डेली लगाइए गाइस। आपको विद इन अ मंथ जो है बहुत ही अच्छा सा रिजल्ट देखने को मिलेगा। जैसे आपको मेरा फेस एकदम फ्लॉलेस लगता है उस तरीके से आपको अपना फेस भी एकदम फ्लॉलेस लगेगा। मैं बिल्कुल भी आपसे नहीं कहूँगी कि आपका ओवरनाइट हो जाएगा एकदम फ्लॉलेस फेस या फिर आप दस दिन में ही हो जाएगा। गाइस क्या होता है ना कि जब हमारी होम रेमेडीज़ होती है वो जो है थोड़ा अपना असर दिखाने में थोड़ा टाइम लेती है, तो इसलिए जो है आपको एक महीना कंटिन्यूस करना, आपको खुद फील होगा कि आपका जो फेस है बहुत ही फ्लॉलेस लगेगा, बहुत ही शाइन लगेगी और आपका फेस खुद ही बहुत ज़्यादा कलर भी फेयर हो जाएगा, डलनेस भी जो है चली जाएगी। तो इसको 20 मिनट तक रखना है और नॉर्मल वाटर से वॉश कर लेना है। तो आप देख सकते हो गाइस मेरा ड्राई हो चुका है। आपको 80% ड्राई करना है, पूरा ड्राई नहीं करना है, अदरवाइज आपको जो है वॉश करने में बहुत ही प्रॉब्लम होगी।
तो चलिए मैं वॉश करके आती हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने फेस को वॉश कर लिया है और अब मेरा फेस जो है बहुत ही क्लीन लग रहा है, बहुत ही क्लियर लग रहा है। ये देखिए, तो आप इसको गाइस ट्रस्ट मी, आप इसको डेली यूज़ कीजिए, देखिएगा आपको खुद दिखाई देगा, खुद रिजल्ट्स आपके सामने होंगे। ये बहुत ही अच्छा एक नुस्खा है गाइस, देसी देसी नुस्खा है। और आप देख सकते हैं गाइस मेरा फेस कितना क्लीन लग रहा है। मैं आपको बहुत ज़्यादा क्लोज करके दिखा रही हूँ अपना फेस। इसको ज़रूर अप्लाई कीजिए गाइस और मुझे बताइएगा इसके रिजल्ट। अब मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ Night Skincare Routine. तो गाइस Night Skincare में जिन लोगों को बहुत ज़्यादा पिंपल की प्रॉब्लम होती है वो लोग एलोवेरा जेल अप्लाई करें अपने फेस पे, पूरे फेस पे अप्लाई करना है। एलोवेरा जेल आप दिन में भी अप्लाई कर सकते हैं, रात में भी अप्लाई कर सकते हैं। ये ऐसी चीज़ें को जो आप दिन में किसी भी टाइम अप्लाई कर सकते हैं। तो एलोवेरा जेल अगर आप रात में अप्लाई करेंगे तो इससे क्या होगा ना कि आपको फेस को बार बार क्या होता है, हम दिन में अभी सपोज जो है एक बार you know नहा करके आए और उसके बाद लगा लिए, फिर हमें इमीडिएट कहीं जाना पड़ गया तो हम वापस अपना फेस वॉश कर लेते हैं, है ना। अगर आप रात में अप्लाई करेंगे एलोवेरा जेल तो आपको जो है बहुत देर तक लगा रहेगा और आपको अगर पिंपल की प्रॉब्लम है तो वो पिंपल की प्रॉब्लम भी बहुत ही जल्दी से क्योर होएगी। तो मैं यहाँ पे नेचर्स का एलोवेरा जेल आपके साथ शेयर कर रही हूँ गाइस। ये बहुत ही अच्छा है, मॉइस्चराइजिंग ब्यूटी जेल है, बहुत ही ब्यूटीफुल सी एक जार में है, देख सकते हैं आप गाइस। तो मैं हमेशा आपको कहती हूँ कि कभी भी आपको अपने स्किन में कुछ क्योर करना है, कुछ पिंपल हो गया, डलनेस हो गया, ये आप हमेशा हमें इवनिंग के टाइम पे, नाइट के टाइम पे ही यूज़ कीजिए, तो आपके फेस पे बहुत देर तक रहेगी और आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे उसके। तो आपको मैं दिखा रही हूँ अपने हाथ पे अप्लाई करके कि कितने अच्छे तरीके से ये एक जेल फॉर्म में है और एकदम नेचुरल है गाइस, आप देख सकते हैं, और कितना शाइन देता है। तो अगर जिनको पिंपल है वो तो ये यूज़ कर लीजिए एलोवेरा जेल। और आप देखिए गाइस, मैं खुद आपको इसलिए यूज़ करके दिखा रही हूँ कि देखिए कितना ब्यूटीफुल लग रहा है और कितना शाइन रहता है, ठीक है। अब जिनके फेस पे ड्राइनेस है, जैसे कि मेरे फेस से बहुत ज़्यादा ड्राइनेस है, तो मैं यहाँ पे यूज़ करती हूँ अपने फेस पे डेली रे नेचर्स का कैस्टर ऑयल। गाइस ये hundred percent pure and natural है, कोल्ड प्रेस्ड कैस्टर ऑयल है, जो हमारे बालों के लिए भी अच्छा है और हमारे स्किन के लिए भी अच्छा है। तो गाइस जिनकी स्किन बहुत ड्राई होती है ना, उनको कैस्टर ऑयल या फिर ऑलिव ऑयल अप्लाई करना चाहिए रात में। जिनकी स्किन बहुत में पिंपल होता है, जिनकी स्किन ऑयली होती है, उनको जो है एलोवेरा जेल अप्लाई करना चाहिए रात में। तो इस तरीके से जो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो इसके इंग्रेडिएंट्स भी दिए हुए हैं बहुत सारे, और केमिकल फ्री है और एडिक्टिव फ्री है, vitamin E and mineral oil है, इसमें बहुत सारी चीज़ें गाइस। बहुत ही अच्छा ये कैस्टर ऑयल है, बहुत ज़्यादा you know thick होता है, बहुत थिक होता है, थोड़ा सा स्टिकी भी होता है। तो ये जस्ट थ्री हंड्रेड का है और आपको इतनी बड़ी बॉटल में मिल रहा है गाइस, क्या चाहिए है ना। इसमें थोड़ा सा प्रिकॉशन भी रखना पड़ता है, जैसे कि आपको एक्सटर्नल यूज़ के लिए ही खाली होता है, आपको अपने कान में, अपने आँखों में नहीं जाने देना चाहिए और बच्चों से दूर रखना चाहिए, बड़ों को ही you know इसको यूज़ करना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें थोड़ा सा प्रिकॉशन रखना बहुत ज़रूरी होता है। अगर जब भी आप ये जो कैस्टर ऑयल लीजिए ना, हमेशा और हमेशा कोल्ड प्रेस्ड लीजिए जो हंड्रेड परसेंट प्योर होता है, तो आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा इसका। क्योंकि मार्केट में बहुत सारे कैस्टर ऑयल आते हैं जो कि आपको जो है कभी-कभी नेचुरल नहीं होते हैं। तो जो ये रे नेचुरल्स का है ना गाइस, ये बहुत ज़्यादा अच्छा था, इसमें लिखा भी हुआ हंड्रेड परसेंट प्योर है। तो अब मैं यहाँ पे सोने जा रही हूँ, तो मैं यहाँ पे देखेंगे आप खुद गाइस कि मैं कितनी थोड़ी सी क्वांटिटी में इसको लेती हूँ। तो आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ दो बूंद लूँगी, दैट्स इट गाइस. इतनी बड़ी बॉटल है, दो बूंद ले रहे हैं, सोचिए कितने दिन चलेगा हमारा, है ना। जस्ट थ्री हंड्रेड रुपीज़ का है। तो बहुत स्टिकी होता है थोड़ा और थोड़ा you know थिक होता है, तो हमें इसको अपने फेस पे डैप टैप करके अप्लाई करना और रात भर में अच्छे से अब्जॉर्ब हो जाता है, क्योंकि हमारी जो स्किन है बहुत ड्राई है, तो ड्राई स्किन में बहुत ही आसानी से जो है अब्जॉर्ब हो जाता है। तो इसको अच्छे से रब, मतलब बहुत रब नहीं करना है, मैं ये नहीं बोलूँगी बहुत ही हार्ड हैंड से आप रब कर दीजिए, बट हाँ अपने फेस पे पूरे तरीके से जो है आपको करना है कि ब्लेंड कर लेना है, जिससे आपका फेस पे एब्जॉर्ब हो जाए। ऑब्वियसली जो ड्राई स्किन होती है उनका बहुत जल्दी एब्जॉर्ब हो ही जाते हैं, उनके कोई भी ऑयल वगैरह अप्लाई कीजिए। उसके बाद जस्ट आप सो जाइए, <laughs> दैट्स इट. यहाँ पे जो है मैं बहुत टायर्ड हो गई थी, इसलिए मैं दिखा रही हूँ कि देखो मैं सो भी गई थी। तो इस तरीके से गाइज आप अपने इवनिंग मॉर्निंग टू नाइट आप अपनी Skincare कीजिए गाइज, बहुत ही अच्छा।
अगर अच्छा लगे तो सब तो लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर अब तक नहीं किया है तो, क्योंकि आपके लिए बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस लेकर आती रहती हूँ और आपकी बहुत ही अच्छी अच्छी हेल्प होती रहती है अपनी Skincare को लेकर। क्योंकि गाइस ब्यूटीफुल किसको लगना अच्छा नहीं लगता, सुंदर लगना किसको अच्छा नहीं लगता है ना। तो आपके सुंदर लगने के लिए मैं बहुत ही अच्छे अच्छे वीडियोस लेकर आती हूँ, तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। तो चलिए गाइस मिलते हैं अच्छे से प्यारे से एक नए ब्लॉग से, तब तक के लिए bye, take care, love you, bye guys.